हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं भयानक रूप को देखते हुए अगनी शमन यंत्र द्वारा दो और गाड़ी को बुलाया गया जहांपर सुमेरपुर से दो और एक गाड़ी शिवगंच से बुलाई गई जहांपर करीबन दो से तीन घंटे की मशक्कत के बाद भी आग पर काबू नहीं पाया गया वहीं पहाडी के नीचे तो आग पर अगनी शमन यंत्र द्वारा काबू पाया गया लेकिन पहाडी के उपर अभी भी आच भबकी हुई है जहांपर अगनी शमन यंत्र पहाडी पर नहीं पहुचने के कारण आग पर काबू नहीं पाया गया वहीं जानकारी के अनुसारती इन अगनी शमन की गाड़ियां मौके पर पहुची थी, वे आग के विक्राल रूप को देखते हुए, फार्ना की गाड़ी को भी बुलाया गया था, लेकिन वे मौके पर नहीं पहुची, वहीं ग्रामीनों ने बताया कि पहाड़ी के उपर टीवी के रपोट